नमस्कार दोस्तों उमीद है आप लोग स्वस्थ होंगे और बढ़िया तरीकी सब नित्यारी कर रहे होंगे आज हम लोग 18 दिसंबर के करेंड अफेर्स के ऊपर कोशिंस डिसकर्स करेंगे आए पहले कोशिंस की तरफ चलते हैं वेज इंस्टिट्यूशन डेवलोव आर्सेनिक एंड मेटल रिमोवल इंडियन टेकनलोजी फॉर वाटर प्यूरिफिकेशन आप्शन से हमारे पास आए टी मजरास या फिर आए टी देली या फिर आए टी बांबे या फिर आए टी खडगपुर इसका सही जवाब होगा आए टी मजरास ने यह टेकनलोजी बनाई है कि वाटर प्यूरिफिकेशन के लिए अगर कोशन आता है कि किस के ऊपर डिपेंड करता है ना किस चीज पर बेज़ आए टेकनलोजी तो वह है आपका नैनो स्केल आइरें ऑक्सी ऑक्स हाइड्रोक्से अगर अमरित भी कहा जाता है अगर आप अमरित का फुल फॉर्म देखेंगे तो वह है आपका आर्सेनिक एंड मेटल रिमूबर इंडियन टेकनलोजी के अमरित का फुल फॉर्म भी यही है आईए नेस कोशन की तरफ चलते हैं हम लोग गडर नादाए आपका सब्सक्राइब दॉर्म फॉर्पर आपकर न सेफिकनलोजी कोशन कीक एंडियन टेक्वारी घ्र हो फॉर्पर पास मिनिस्ट्री ऑफ आफ आपको किस अवीच और नेज्टना आपको है नाचनल एंडियर्ट पॉर्शों आप्शन हमारे पास आप्शन डी है इंडियन कांसेल और फोरेश्ट्री रिसेर्च और एड्यूकेशन इसका सही जावाब होगा नैशनल एक्रिटेशन बोर्ड फॉर सेटिफिकेशन ओके नेश्ट के दिला चलते हैं हम लो टाटा पावर एवी चार्जिंग सॉलिशन लिमिटेड साइंड एमो यू विट विच कंपनी टो डिप्लॉए 500 एवी चार्जिंग पॉइंट्स ओके टाटा हो गए और भी काफी कंपनी हैं जो आजकल एवी यानि की इलेक्रिकल वेहिकल निकाल रहे हैं तो कि इस कंपनी के साथ मिलके इन्होंने डिसाइड किया है डील किया है कि व पंप टैप करी बनाया जाएगा जैका जिसे भिट कई होता है मैं से चार्जिंग पॉइंट्स भी चाहिए ही होगी ऑफशन ए हमारे है हिं धिया नृट्य ब्हारत पेट्रॉलियम आपशन शी रियलाइंस ऑपशिन डी इंडियन॓ई यह और कि श्थी peng Tam Last to wait इंडियूर के साथ यह बात हुई है इंडियन और कोपरेशन लिमिटेड जो कंपनी है एंड जो मोटो है इनका वो यही है कि इंटर सेटी चार्जिंग नेटवर्क एक बन सके हैं हर थोड़ी थोड़ी दूर पर चार्जिंग पॉइंट से रहेंगे और एक शहर से दूसरे शहर जाने में कोई तकलिफ ना हो इलेप्ट्रिकल वेहिकल्स को नेट्स की तरफ चलते हैं हम लो इन विच कंट्री वास अस्टैट्यू डेडिकेटेड टू थ्रिवोलर अन्वेल्ड रिसेंट्ली तरिवोलर जी का स्टैट्यू है कहां पर अभी भी बना है यह पूछा जा रहा है ऑप्शन से मारे पास जर्मनी ऑप्शन बी फ्रांस ऑप्शन सी युएसे ऑप्शन डी ब्राजील इसका सही जवाब होगा फ्रांस के फ्रांस में इनकी एक नहीं आइड़ एक नहीं मूरती बनी है स्टैट्यू बना है यह एक प्रांस में कहां अगर आगको प्रिसाइसली फूछन बूचा तो करजी में बना यह स्पेलिंग होंगी इसकी सी ए आर जी वाई ओके फिरजी में बना है एंड अगर थिरूलर के बारे में इनको आइडिया नहीं उनको मैं बता दो इनको वल्लूवर भी कहा जाता है जो इस थिरूवला पार्ट है वह आप अगर नहीं भी रिखते हैं वह एक से रिस्पेक्ट के साब से तो वल्लूवर भी कहा जाता है बाकी यह एक तमिल पोएट रहे हैं अपने टाइम के एंड फिलोसफर भी हैं तो तमिल से इनका यह है बाकी अगर देखा जा तो इंडिया में भी इनके स्टैचू है अल्रेडी लोगी तो फॉरें में फर्स टाइम हुआ है इंड कंचा इंडिया कंवारी में स्टैच्यू है स्टैच्यू का बारे में भी आ हो तो थोछ़़व जांगारी होनी चाहिए ना कि किसके साइशन की दौरान यह हुआ था उस वक्रेशीन और प्रेसिडेंट कौन थे फांडिंग प्रेसिडेंट नहीं रखा था तो फांडिंग फिट है हो कि 95 फिट का है वह तरह कि आप इसके वारी में थोड़ा एडिया रखें विक कॉज़ निव चीज आप काफी अच्छी कोशिंस बन सकते हैं फिर चाहिए हिस्ट्री पॉइंट अफ्यू से हो या फिर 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 अफिर पॉइंट पॉइंट फिर आइ पास विराट कोली रोहिष श्यर्मा शुमन गिल मौहमत शामी गूगल के टॉप दस ट्रेंडिंग एथलीट में किसका नाम है यह पूछा जा रहा है दो हजार तेश्क में कि अगेन एक लिष्ट का कुछ है ना मैं पहले भी कई वार रिपीट कर चुका हूं फिर से यहां पर कोई नया श्रूंट है तो उसके लिए बता दू कोई लिश्ट हो कोई इंडेक्स हो कोई सर्वे हुआ है कोई समिट हो रहा है कहीं भी तरकित कितर ग्यादरिंग हो रही है तो इसका सही जवाब होगा शुम्नंग गिल शुम्नंग गिल जो है ट्रेंडिंग टॉप अटलीट में रहे हैं है ने सब्सक्राइब चलते हम लोग विच ब्रिटिश इंडियन कंपोजर हैं इन इंक्लूड़ेड इन ट्वेंटी ट्वेंटी फॉर बुकर प्राइज ज पैनल में किसको इंक्लूड किया गया पूछा जा रहा है और यह एक ब्रिटिश इंडियन कंपोजर है और से हमारे पास अमिताब घोश किरन देसाइग सलमान रुष्टी या फिन नितिन सहानी सही जवाब होगा इसका नितिन शहानी नेस्ट कुछन की तरफ चलते हम लोग सात्विक साय राज एंड चिराग शेट्टी है बिन नौबिनेटेड फॉर खेल रदन विच स्पोर्ट आर दे रिलेटेड टू ऑप्शन साहमाय पास टैनिस बैडमेंटेटी है नितिन नितिन कबड़ी या फिर होकी देखिए आपको कुछ नौलेज मिल भी जाए और साथ में आपको आइडिया नहीं उसका एक कोशन भी यहां पर बनता है तो खेल रतने के नितिन कौन आपको पता चल गया और किसे स्पोर्ट से हैं वह अभी आपको आइडिया लग जाएगा अगर को नहीं पता था तो बाकि मैं आसे पहले भी किया चुका पिछले कई वीडियो में हमने कहा यह चीज कि स्पोर्ट से रिलेटेट कोई भी कोशन हो डेफिनिटल आपको पता होना चाहिए इसपेशली अगर अवार्ड रिलेटेड है तो यहां पे यह दोनों ही शक्स हमारे बैडमेंटेन से तालुक आज़कते हैं बैडमेंटेन प्लेयर से यह नेक्स कोशन की तरफ चलते हैं हम लोग है हूँ है रिसेंटली बिन अपॉंटेड एज पार्ट टाइम मेंबर फोर पेंशिन फंड रेगुलेटरी और डेवलोप्मेंट अथारटी किस डिपार्टमें बनाए गया है कौन है आपके पास परम सेन ऑप्शन बी एनी जियॉर्ज मैथ्यू ऑप्शन सी विकास्त मलोतरा ऑप्शन डी राजी दिक्षित इसका सही जवाब होगा परम सेन इसके पहले इंकारी और रखें कौन है यह इसके पहले इंका क्या देशन था उसके ओपर भी कॉश्चिन आ सकता है नेश्च के चलता है हम इन विच अफ़ फॉल्व इंस्टेट्स हैज इट बिन अनॉंस्ट इस्टाबलेश पी एम कॉलेज ऑफ एक्सिलेंस मद्यप्रदेश राजस्थान ओडिशा गुजराथ पीम कॉलेज ऑफ एक्सिलेंस स्टैबलिश करने के लिए कौन से राजी में बात चल रही थी इसके ओपर काफी न्यूस आई थी न्यूस आई थी सही जवाब होगा इसका मद्यप्रदेश मद्यप्रदेश की जो हमारे चीफ मिनिस्टर है मुहन यादव द्वारा ये फैसला लिया गया है और उनका कहना है कि हर डिस्ट्रिक्ट में पीम कॉलेज वह ऑफ एक्सिलेंस खोलेंगे हर डिस्ट्रिक्ट वाइस इनकी ब्रांच होंगी चलिए इसके वारे में और भी डीटेल में अपने लेवल पर जांगारी रखिएगा आगे आने टाइम में इससे और भी अच्छे-च्छे कोशिस आ सकते हैं नेक्स्ट कुशिंग तरफ चलते हैं हम लोग किसको बताया गया है पूछा जा रहा है आप्शन A है हमारे पास विनेश फगाट आप्शन B शाक्षी मलक आप्शन C अन्तिम पंगाल आप्शन D निकट जरीन अगें इस पोर्ट से लेटेटेट कॉश्चन नहीं कि स्पोर्ट में कई लोगों को क्रिकेट और फुर्वार की नालिज होती है और बॉक्सिंग हो गया रेसलिंग हो गया होकी टैनिस बैडमिंटन फुटबॉल हर एक सेक्टर की नालज आपको होना जरूरी है यहां पर फिमेल स्टार रेसलर की बात हो रही है और यहां पर है हमारा सही जवाब अन्तिम पंगाल इंके बारे में अलए बताया है तो यह लिए वर्ट चैंपियन भी और फियन फिर शिवर मेडल भी जीता है इन्होंने ऐसी चैंपियनसिप में अजने उब कि लिए जिए लुए और फिर चांपियनसिप आज इनके आज कि एपशन और यहींचिजिए तो हजाकरस्तान में एशेन चैंबिंशिप भी हुई थी रेस्टलर्स की चलिए नेस्ट की तरफ चलते हैं हम लोग on which of the following days was the 56th submarine day of the Indian Navy celebrated 56th submarine day of the Indian Navy के बारे में पूछा जा रहा है options है हमारे पास 8th December 10th December 12th December और 14th December तही जवाब होगे इसका 8th December okay next question कि दर बढ़ते हैं हम लोग gaddam kumar prasad has recently been appointed as the new speaker of the legislative assembly of which state के बार में आप अच्छी ने ने question में वता भी दिया है एक बात और एक बात आपसे पूछी भी गई है पूछा जा सकता है यहां पर स्टेट के और ही पूछ रहे हैं स्टेट के आप्शन हैं हमारे पास आप्शन ए राजस्थान ऑप्शन भी चात्यसगर्ड ऑप्शन सी त्यलंगना ऑप्शन डी मद्रप्रदेश इसका सही जवाब होगा गद्दम कुमार प्रसाद चीज चुने गए हैं वह वाई त्यलंगना से ँब्री पूछ हैं उनकी अपनी चैन्य यो वह पूछी जा सकती कि आपका को विकारबाद गहीत तो वह है आपका विकारबाध तलांगना में है और अशकिपमना वहां पर वहां पर विकारबाद को ही ठीप्रेस्ट करते है आजए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं एड विच वॉल्ड प्लेसेज वॉस्ट फिफ्ट वर्ल्ड क्लीन एन्वार्मेंट इंट्रनाशनल समिट और गनाइज देखिए एक और समीट का पॉश्चन आ गया कई लोगों को आईडिया ही Medicine क्ली में अनक्सिय उस्ता हमाना में अगया है इस तरह कोरा हो ना समीट को एक पता होना चाहिए कि यहां पर जैसे कोशन आए कि फिफ्ट वर्ड क्रियर मेंमेंट इंट्रेशनल समिट हुआ है कहां पर हुआ है इसके ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन ए पटना ऑप्शन बी नियो डेली ऑप्शन सी बैंगलूरू ऑप्शन डी गुरुगरांग कि इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए पटना में यह समिट हुआ है पता होना चाहिए इस समिट के बारे में आप वह चीज नोट करें सर्च करें और उसके बारे में नोट करें ठीक है हम यहां पर आपको सेक्टर और एरिया बता देते हैं कि कौन से एरियल एरिया से आपको न्यूस सर्च करनी है कौन से सेक्टर से आपको सर्च करनी है किस मिनिश्ट्री के ऊपर से कोशें बन रहे हैं आजकर आपको आइडिया हो जाता है कि क्या आपको पढ़ना है अगर आप हमें कॉमेंट में बताएं कि आपको क्या स्कोर रह रहा है या आपको कौन से section of news में ज्यादा दिखकते हैं तो हम आपके लिए उस section से उस part of news से ज्यादा questions लाएंगे और आपकी help करेंगे okay so please comment करें ताकि हम आपकी और किस section से help कर सकते हैं okay next question की तरफ चलते हैं हम लोग who has become the first Asian male player to be inducted into the international tennis hall of fame okay कौन है जो पहले Asian male player में है international tennis hall of fame के में कि यहां पर options हैं हमारे पास option a लियांडर पियर्स option b विजय अमित्राज option c both of the above option d none of these अब करें और काफी चर्चे में रहा था इसका जवाब काफी लोगों को पता होगा जिन लोगों को नहीं पता है उनके लिए बता दो यह दोनों ही लोग जो है hall of fame में शामिल हो चुके हैं international tennis के ओके अ कि इसी के साथ साथ जो इंडिया है वो 28th country बनता है जिसका नाम इसके पहले international tennis hall of fame में आया है इसके पहले international tennis hall of fame में जो भी लोग थे वो 27 कंट्रियों से थे पहली बार कोई इंडियन भी वहाँ पे आया है तो इंडिया जो है 28th country बनी है इसका भी question आ सकता है आपके लिए बाकि अगर जैसे Asian male का यह question था अगर Asian woman का question आएगा तो उसके लि ली ना चाइना की प्लेयर है ली ना वह भी international tennis hall of fame में शामिल हुई है Asian first woman अगर प्लेयर पूछा जाता है आपसे तो इसके बन सकते हैं जितने मुझे on the spot यादा आ जाते हैं आपको बता देता हूं बाकि मेरे ऐसे गुजारी चाहिए कि फिर भी आप हर एक topic को हर एक news को जिस बारे में आपको बताते हैं उसलिए अपने सोड़े सोड़े नोट्स बना के रखें ज्यादा नहीं हर एक news से at least 5-6 question आपको पता होने चाहिए जो news को हम यहाँ पे discuss करते हैं जो news यहाँ पे आपको दिख रहे हैं उसे इतना करना है और इसलिए डेली ज्यादा नहीं देखें 15-25 मिनट की वीडियो यहाँ पे होती है 20-25 मिनट की ज्याद ज्यादा और आप अपने लेवल पर थोड़े से त्यारी और करते हैं तो डेली का एक घंटा को खाली देना है और आपका करेंट अफेर्स पूरी तरीके से रेडी हो जाएगा ओके चलिए नेस्ट कोशन की तरफ चलते हैं वेन वाज नाशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे सेलिब्रेटेड ऑके आप्शन से माझे पर 11 दिसेंबर 12 दिसेंबर 13 दिसेंबर या फिर 14 दिसेंबर या फिर 14 कौशन से कौन से दिन का मनाया जाता है उस दिन को कोई ठीम रखी गई थी कि नहीं अगर कोई बड़ा सेलिब्रेशन है तो की नोड़ स्पीकर कौन थे या फिर चीफ गेस्ट कौन थे इस तरह की कौशन आपको पता होने चाहिए यहां पी जो कौशन है काफी सिंपल कौश सब्राइब करना सबस्टेश के इस इस पते पर कोशें आ सकते हैं नहीं तो आप यहां पर लाइफ के लिए अप्लाई कर सकते हैं ठीक कोई पता कीजिए और अज़स निश्याँ होंगे और इस आप अंदर अंदर आपकी जाब लगने के इस्तिती भी आ जाएगी बस थोड़ी थोड़ी मेहनत करते रहे हैं बहुत आरांज से आपकी जाब लग जाएगी ओके थैंक यू बरी मुच थी यू इन दा नेक्स्ट वीडियो